कि 1707 में औरंजेंगी मिर्तु हुई थी और 1824 में सिमेंट बना था इसका मतलब है कि वह फबारा है और ठोस पत्थर का हिंदू पक्ष कह रहा है कि बाबा मिल गया आप कहने फबारा है सबाल पूछो अरे सबाल बापी मस्जिद में जो फबारा मिला अरे मैं क्या पूछ रहा हूं सुन तो लो किसी इसका बना हुआ है कि सबाल पूछा आप लोग आप लोग सरकार की दलाली में यह भूल गए कि प्रधान मंत्री ने 13 बार पेट्रॉलियम पदार्थों के दाम ब प्रधान मंत्री से कि भूखमरी के इंडेक्स में भारत का अस्थान कहा है आप सबाल नहीं पूछते मंदिर तो बन रहा है न सर बिक मांगोगे वहां कि घंटा बजाओगे अरे भाबा मिल गए अरे भाबा मिल गए क्यालास मनसरोबर आ गया हिंदुस्तान में अरे भाईया कि राजा बाज बहादूर के नित्रतब में जब कैलास परबत का जो एरिया है मांसरोबर का जीत लिया गया तो हिंदुओं के जो सबसे बरे आरादे सिव हम सब के दिल में बसते हैं आपके दिल में इनके दिल में उनके दिल में सब के दिल में बसते हैं तो वह सिव कहां भी राजमान है वह सिव कैलास परबत पर हैं और वह कैलास परबत चाइना के कबजे में हैं कब यह भाजपा आरे से के अंडोले लाठी भाला लेकर अच्छा पास हुआ तो लोग कह रहे अच्छे दिन आ गए तब पहन लो पैरों में पैजा घागरा चुली पहन के वहीं डांस करों ठुमका लगाओ भजबा कारिया लेकर सामने अरे उज्वला योजना में जो सिलेंडर बाटे गए उसके 20% भी रिफिलिंग हो रहा है क्या फिर अच्छे दिन लटा दो ला जिसमें 400 रुपय सिलेंडर मिल रही थी आरे सुन्ने रे बेशरमो सुन्तो लो 400 रुपय 2014 में जो सिलेंडर मिल रहा था हमें वही खराब दिन लादो हमें मौदी जी का ये अक्छा दिन नहीं चाहिए हाँ दुजोर कर्विंती है इनको बोलिए अपने अच्छे दिन वापिस ले ले हमारा वही दिन चाहिए जब 71 रुपे का पेट्रॉल और 55 रुपे 49 पैसे का डीजल 400 रुपे से कम की सिलेंडर मिल रही थी हमको वह चाहिए भारत जो लोग विरोधी है वही सबसे पहले 5 खिल लिया होगा मैं फांसी के फंदे पर जूनने के लिए तैयार हो नहीं तो तुम जैसे आतंकबादी भरवे दल्ले दलालों ने देश को गुम्रा किया है तुम जैसे दलालों ने मैंने नहीं लिया सरकार का एक पैसा भी 20 लाख हजार करो रुपे का पैकिस्था करोना रहत के नाम पर 20 रुपया मिला क्या गोड़ा तुम 110 लोग हराम के खाने वाले लोग हो सुभास्चंदरा की तरह इस लिए तुम्हें धाजबा में अच्छाही दिखती है महंगाई आज तक अंधे हो अरे मोधियाविणी की विमारी है अरे फिर मैं पूछ रहा हूं घर में आपके पापा की चड़ी फटी परी है उसोच रहे दो किलो रासन कहां से लाओं आइदत मोधी आइदत मोधी आप रासन नहीं लेते होंगे सुन तो लो सुन तो लो और कुछ बोलोगे नहीं हो गया रासन आपके पापा ने अपने पैत्रिक संपति बेच कर दी है क्या तो आप यह सुने रहे यह मस्रूम की सबजी किसके पैसे से खा रहे अरे भाईया इतने बेसर मत बनो वो दिन दूर नहीं कि स्रिलंका के में जैसे हुआ ना पत्रकारों की तीन दबाई लात जुत्ता और पिटाई हिंदुस्तान में भी चालू होने वाला है आप बताओ मोदी जी जो मस्रूम खाते हैं उनके पिताजी ने खेत बिचके लाया था जो पचासी अजार करोर के विसेश विमान में चर रहे क्या उनके पिताज सबापी मस्जिद मुद्दा ने है आपसे सबाल पूछल में किसको बोलते पत्थर और सिमेंट मिला के बनता और क्या है वह कहें ना बस एक जवाब बजें आपको आपके धरम का वास्ता आपको आपके माबाप का बास्ता पोर्ट लेंग से सिमेंट जो सिमेंट से कंक्रीट आप बनाने की बात कहते यह 1824 में अविश्कार हुआ था सिमेंट का मतलब साफ है समझिए 1707 में औरंग्जेव की मिर्तु हुई थी और 1824 में सिमेंट बना था इसका मतलब है कि वो हवारा है और ठोस पत्थर का हिंदू पक्ष कह रहा है कि बाबा मिल गया आप कहने है हम कुन पक्ष है हम कुन पक्ष है आप बतावना है आप बताए न तिलक दार अशके बोले नारी आचारो काम बिगारी वही वाला बात करने चल दिए पति को सीप dif करेंट मना ना है है यह लगरी फोस पत्थर में पानी के फबारे बन सकते हैं क्या और पानी का फबारा रीपियर होके हो सकता है जब 1824 में पोर्ट लैक सिमेंट का विस्कार हुआ तो 77 जब औरंगे मर गया तो यह क्या इशू है अरे कौन सा सेक्ष परा रहे हो सुनो सुनो कभी हिजाब का मुद्दद कभी लौटी स्पिकर मुद्द कभी हन्मान चलीशा पर हो हन्मान चलीशा में कि किया बैद्ध कहा जाता बताऊ एक को पूछ रहा हूं ना तकाई ला सब्सक्राइब तयों तलते हो अरे अरे में सरमस्ता के दलालो भर्म मैं पूछता हूं चलिसा नाम क्यूंपरा शुसर हो पता हां ओति आप रिंदुपक्षा है अ तुम यह खली मुझे लगा वेसे छे चुम का लगां मोदी जी की रोटी कह कि पूछने की पूछता हूं आपकी आवकाद है यह पूछने की पत्रकार हो तो भगमान के भाई हो आप सवाल नहीं पूछते मोदी जी से की हिंदुस्तान जिंक कैसे विकाव आप सवाल नहीं पूछते जापान के घर में जो यह मदारी के खेल खेलते हो ना आप लोग किराय का ओडियांस किराय का सुन तो लो डांस मत करो अब डांस करते में अच्छे नहीं लगते सुन लो मैं जो कह रहा हूं देश की इतनी दूर्दसा क्यों हुई जब सिनियर सिटीजन के पैसों से इतने करोरों हजारों करोरों रुपे की बचत हुई जो ट्रेन के टिक्टों में दाम बरहा दिये गए जो महंगाई बरहाई गई देश में सब कुछी मंदारी से चल रहा है तो वो सब पैसे कहां जा रहे है यह धरती लिल रही है आस्मान लिल रहा है आप वो बातने कौन से विकास हुआ यही कि भारती यह रेल बेस दिया गया विकास है यह हिंदुस्तान जिंक बेस दिया गया यह विकास है आप उस पर नागिन डांस कर रहे थे आप आरियन खान के मामले पर और आरियन खान बरी हुआ केपी घोसाभी और भानू साली सब मिलकर उसको फंसाने की कोशिस की कोडियल कुरूज जाहाज के मामले में आप उस पर नहीं बात करते आप उस पर बात नहीं करते कि आडानी के पोर्ट पर हेरोईन का पक्राजाना आप नहीं बात करते कि वही गुजरात जो देश को गढ़ने का काम किया जो देश को निर्मान किया उसी गुजरात को सरदार पटेल और महात्मा गंधी के गुजरात को सिर्फ मोदी और शाह की जोरी लगातार बदनाम क्यों कर रही है आप बात नहीं करते यानपाबी में क्या है ये आपको पता है लेकिन पुलवावा में 300 किल किसका था 50 किलो जेलटीन किसका था वह कार किसकी थी उसका पता आप से नहीं चलता है यह आपके उकाद के भर की बात है आज भी उन सहीर पडिवारों के लोग की पेंसन बाजपई सरकार में जब बंद हो गई थी तो आप समझो उन्हें लोगों के घर पर चलाना कोई दू यह हो रहा है अरे बोलने में और करने में फर्क है ना उन्होंने तो बोला था बुले ट्रेन चलाएंगे साधरन ट्रेन इनकी चलानी की आउकाद नहीं है आप उस पर सबाल पूछो ना मैंने आपको साफ सब्स्वत्रम बोला यह दो मिनिट का काम है कि सिभलिंग है कि फब इतिहासकार के साथ साथ धर्म गुरुओं को एक साथ बिठा के किलियर कर लेना चाहिए इस धर्म की यार में आप भारत को गर्त में ठकेल रहे हैं यह चीज बरदास्त नहीं है और हकलाव मत मनो हम समझ रहे कि बिल्ली के तरह रास्ता काट रहे हो चुकि पैसा मिला हुआ ह अधाय करोगे तब पैसा मिलेगा नहीं वापिस ले लेगा उल्टा जीडी का जबा मार देगा आपको आंसर देने के पैसे मिले हैं क्या सुन तो लो हम तो भारत के नागरिक हैं इसलिए सवाल पूछना कर था अपने मा की बाप की कसम की मोदी जी अच्छा कर रहा है बता अधे घुड़ा जी नागरिक हूं आप भारत की मुट्व कर दिन कि जोह आप भारत की मिट्टी को चूग है कसम कर देक हो कि हम डश की पर्ती सच बोलेंगे दर डेसक में जो सरकार है मौजूदा सरकारी मंदरी सरकार है और की मा रहा है क्यूं दाते भार रही हो आते रखो नो ये भारत की मिट्टी है अरे इसको ऐसे लगाओ अपने सीने से माते से ये मिट्टी ये भारत की इसी मिट्टी में दफन होना है अरे बेसरमी की हद छोड़ो नाचना तमासा करना बंद करो करना नहीं सवाल पूछो कि देश में चना उचित है जो मत सुनेंगे आपको पैसा मिला है सुनाने की हमको नहीं मिला है हम लो ये मिट्टी की किसम खाओ अरे आप सभी दलालों को खुला चैलेंज है किस भारत मां की मिट्टी के कसम खाके बताओ जो सरकार बाठी है वो बिलक टेख कि में बुंगा जाइ तेख कि में बुंगा है बाठी है वो घ्टी है जो कि कुछ किमें बुंगा सुना नहीं है